Everyone, welcome to my channel the New Leaf. Guys, आप सबका स्वागत है। सो गाइस, आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको एक घर पे hair spa करने हैं, वो भी बहुत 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 अफोर्डेबल तरीके से। और आपको अगर healthy smooth silky dandruff free बाल चाहिए तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखिए। स्टेप नंबर वन, Oiling. आपको सबसे पहले करना है Oiling. Oiling करने के लिए आप अपने बाल को अच्छे से कोम कर लीजिए, और अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा हैं तो उसको थोड़ा साइड पार्ट कर लीजिए ताकि आपको अपने हेयर्स के जो स्कैल्प है वो दिखे। उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ डाबर अनमोल गोल्ड का कोकोनट हेयर ऑयल। आप कोई भी हेयर ऑयल यूज़ कर सकते हैं जो भी आपको पसंद है। कैसे मसाज करना है, हाथों में लेके पहले स्कैल्प पे थोड़ा थोड़ा आपको ऐसे दे देना है। उसके बाद आपको हाथों में लेके जैसे आप रेगुलर मसाज करते हैं वैसे मसाज करना है। दस मिनट मसाज करने के बाद आपको इसको रखना है half an hour. Half an hour के बाद आपको करना है Shampoo. Shampoo मैं यूज़ कर रहा हूँ वाओ स्किन साइंस का कोकोनट मिल्क Shampoo. इसको अच्छे से हाथ में लगा के अपने पूरे बालों में लगा लीजिए, अच्छे से मसाज करिए। बहुत ज़्यादा हार्श मसाज मत करिएगा, धीरे से मसाज करके अच्छे से पूरे बाल को एक दो मिनट मसाज करने के बाद पानी से नॉर्मल रेगुलर टैप वाटर से धो लीजिए अच्छे से, ताकि पूरा Shampoo आपका निकल जाए। और फिर टॉवल ड्राई कर लीजिए अपने पूरे स्कैल्प को। सो गाइस, टॉवल ड्राई करने के बाद आपको लगाना है एक hair spa cream. मार्केट में बहुत सारे hair spa cream अवेलेबल हैं। मेरे अपने चैनल पे एक वीडियो है hair spa पे, जहां मैंने दूसरे ब्रांड का hair spa यूज़ किया था। ये मैं यूज़ कर रहा हूँ oxyglow का हर्बल्स का hair spa cream. ये आपको अमेज़न पे मिल जाएगा, आपको फ्लिपकार्ट पे मिल जाएगा। इसका प्राइस है 225, बट इसको अमेज़न और फ्लिपकार्ट में तकरीबन आपको 200-210 रुपये में मिल जाएगा। और ये डब्बा आपको कम से कम महीने से डेढ़ महीना चल जाएगा। सो गाइज, इसको कैसे यूज़ कर सक करते हैं, इसको ऐसे के बहुत ज़्यादा मैंने यूज़ भी कर लिया है, बट आपको इसको हैंडफुल अमाउंट लगाना है। ऐसे करके देखिए, क्रीमी सा इसका एक टेक्सचर है, ऐसा लगेगा कि आप एक कंडीशनर लगा रहे हैं। तो क्रीमी सा टेक्सचर है। आपको जितना आपका बाल का लेंथ है, अगर आपके बहुत लंबे बाल हैं तो फिर आप उतना ही लीजिए, अगर आपके छोटे बाल हैं तो आप उतना ही लीजिए। आपको इसको, ये है मेन चीज़ hair spa में, आपको कैसे लगाना है। जैसे आपने जैसे Oiling किया था जिस टाइम पे, जैसे आपने मसाज किया था, वैसे ही आपको लगाना है अपने पूरे बाल में। सबसे पहले मैं पूरे बाल में कवर कर लूँगा।
कवर करने के बाद इसके बाद आता है इसमें मसाज करने की बारी। जितना अच्छी तरीके से आप मसाज करिएगा उतना अच्छा आपका hair spa होगा। Hair spa का काम होता है आपके हेयर फॉलिकल्स में सर्कुलेशन प्रोवाइड करना, ताकि आपके अच्छे बाल आएँ, आपका स्कैल्प हेल्दी रहे, आपके डैंड्रफ प्रॉब्लम ख़त्म हो जाए, जो डैंड्रफ है वो चले जाएं, सिल्की एंड स्मूथ हेयर। अगर आप हफ्ते में एक बार hair spa करते हैं घर पे, देखिएगा महीने बाद आपका हेयर का क्वालिटी बहुत अच्छा हो जाएगा। So please do it. Hair spa cream को अच्छे से स्कैल्प पे मसाज करके आपको 15 मिनट्स तक कम से कम मसाज करना है। अगर कम पड़ जाए तो थोड़ा सा और लेके आपको मसाज करना है, बट 15 मिनट्स तक कंटिन्यूसली आपको अपने स्कैल्प पे हल्के हाथों से मसाज करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको एक स्टीमर के हेल्प से 15 मिनट्स के लिए आपके बालों पे स्टीम देना है। अगर आपके पास स्टीमर नहीं है तो टॉवल को गर्म पानी में सोक करके भी आप टॉवल को अपने सर पे लगा के रख सकते हैं 15 मिनट्स तक। अगर आपके पास हीटर है तो ऐसे करके आपको पूरे बालों पे हीटर देना है। उसके बाद आपको अपने बालों को ठंडे पानी से या फिर नॉर्मल रूम टेम्परेचर पानी से धो लेना है अपने बालों को पूरी तरीके से, ताकि कोई भी hair spa cream आपके बालों पे ना रहे।
So that's it guys, this is the hair spa regime which you should follow. आपके गीले बाल हैं, अगर आप इसको ब्लो ड्राई करना चाहते हैं, सेट करना चाहते हैं तो देखिए कितने इजी से हो जाएगा। अब मैं एक ब्लो ड्राई यूज़ करके दिखाता हूँ आपको। आपने कितना आसान है ये hair spa घर पे करना। बस आपको एक hair spa cream खरीदना है और एक हीटर खरीदना है ऐसा। अब you are good to go. आपको 1500-2000 रुपये खर्च नहीं करने हैं पार्लर पे, आप घर पे ही बैठे hair spa के मज़े ले सकते हैं पार्लर वाले। सो गाइज आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आप पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं तो please subscribe my channel and if you are liking my videos then hit the like button. Thank you so much. मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।